uttar pradesh में शानदार विजय के बाद योगी सरकार पार्ट टू की पहली कैबिनेट बैठक में ही संकल्प पत्र में शामिल वादों पर अमल करने की तैयारी होगी। शासन ने तुरंत अमल करने वाले कामों की सूची बनाई है। किसानों के छुट्टा पशुओं की समस्या पर शासन नए गौ संरक्षण केंद्र खोलने और काउ सफारी जैसे विकल्पों पर विचार कर रहा है। गन्ना किसानों को चौदह दिनों में भुगतान करने और समय ज्यादा होने पर ब्याज सहित भुगतान करने का फैसला लिया जा सकता है। कई विभागों में खाली पड़े पदों पर भर्तियों को लेकर भी पहली कैबिनेट में फैसला लिया जा सकता है। इसके साथ ही शासन स्तर पर इसको लेकर मंथन चल रहा है। इसके अलावा संकल्प पत्र में शामिल होली पर मुफ्त सिलेंडर देने के वायदे को पूरा करने में जुट गई है। यूपी में लगभग एक करोड़ उज्ज्वला योजना के लाभार्थी हैं और इस योजना पर लगभग एक हजार करोड़ का खर्चा भी आएगा। Uttarakhand विधानसभा चुनाव में मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी की हार ने भारतीय जनता पार्टी को दुविधा में डाल दिया। बीजेपी अब Uttarakhand में मुख्यमंत्री के नाम पर विचार कर रही है। इसमें एक नाम धामी का भी है। विधायक दल के नेता के चुनाव के लिए बीजेपी केंद्रीय पर्यवेक्षकों को देहरादून भेजने पर विचार भी कर रही है। Uttarakhand के नए मुख्यमंत्री की रेस में पुष्कर सिंह धामी के अलावा धन सिंह रावत, सतपाल महाराज का नाम सबसे आगे चल रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और अमित शाह आज नए मुख्यमंत्री के नाम पर मंथन कर सकते हैं। विधानसभा चुनाव के दौरान बीजेपी की जीत की स्थिति में पुष्कर सिंह धामी के पद पर बने रहने की उम्मीद जताई जा रही थी। हालाँकि चुनाव परिणाम में बीजेपी ने तो सत्ता बरकरार रखी, लेकिन धामी चुनाव हार गए। केंद्रीय मंत्रियों पीयूष गोयल और धर्मेंद्र प्रधान को नए नेता के चुनाव के लिए विधायक दल की बैठक की निगरानी के लिए केंद्र पर्यवेक्षक के रूप में Uttarakhand भेजा जा सकता है। विधायक दल की बैठक के लिए अभी कोई तरीका तय नहीं हुआ है, ना ही कोई तारीख तय हुई है। समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष और पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने विधानसभा चुनाव में हार की जिम्मेदारी ले ली है। उन्होंने कहा है कि समाजवादी पार्टी विधानसभा चुनाव 2022 के जनादेश को जनता का सम्मान करते हुए स्वीकार करती है। उन्होंने कहा कि हर एक छात्र, बेरोजगार युवा, शिक्षक, शिक्षा मित्र, पुरानी पेंशन समर्थक, महिला, किसान, मजदूर और सभी शुभचिंतकों को धन्यवाद जिन्होंने समाजवादी पार्टी के प्रति विश्वास जताया। सपा अध्यक्ष ने कहा कि समाजवादी गठबंधन के जीते हुए सभी विधायकों को हार्दिक बधाई। सभी नए विधायकों की तरफ से जनसेवा के अपने दायित्व को ईमानदारी से निर्वहन किए जाने की प्रतिबद्धता है। uttar pradesh की जनता को भी हमारी सीटें ढाई गुनी और मत प्रतिशत डेढ़ गुना बढ़ाने के लिए भी धन्यवाद। चुनाव परिणामों से स्पष्ट है कि बीजेपी की सीटों को घटाया जा सकता है। बीजेपी का ये घटाव निरंतर जारी रहेगा।